कैंची छाप जिंदाबाद।
तनी सा फोटोआ खोलछवा वाला लेवे दी जा हमनी के।
Pawan Singh जिंदाबाद। Jyoti Singh जिंदाबाद।
जिंदाबाद जिंदाबाद।
Pawan Singh जिंदाबाद।
जिंदाबाद जिंदाबाद। हमारी मोहर कहाँ लगेगी?
कैंची छाप।
कैंची छाप जहाँ रहेगी। हमारी मोहर कहाँ लगेगी? कैंची छाप जहाँ रहेगी। जिंदाबाद जिंदाबाद। पवन भैया जिंदाबाद।
नमस्कार, आप देख रहे हैं darsh news, मैं हूं दिव्यांशु। चलिए लेकर चलते हैं आपको बिहार की हॉट सीट Karakat पर। जी हां, Karakat संसदीय सीट हॉट सीट बनी हुई है क्योंकि यहां पर भोजपुरी के सुपरस्टार Pawan Singh मैदान में हैं। Pawan Singh ने ताल ठोक दी है उपेंद्र कुशवाहा और राजाराम सिंह कुशवाहा के खिलाफ। एनडीए समर्थित आरएलएम प्रमुख उपेंद्र कुशवाहा यहां से उम्मीदवार हैं और इंडिया गठबंधन की तरफ से सीपीआईएमएल ने यहां पर राजाराम सिंह को उतारा है। ये सीट जो है Karakat कुशवाहा के लिए सुरक्षित सीट मानी जाती है। यहां पर सांसद जो बनते हैं कुशवाहा समुदाय से ही आते हैं। यहां संख्या उनकी ज्यादा है, लेकिन राजपूतों की संख्या भी ज्यादा है। Pawan Singh ने ऐसे में Karakat सीट चुनी है। पहले उन्हें आसनसोल सीट दी गई थी, बीजेपी ने उन्हें आसनसोल का टिकट दिया था, लेकिन उन्होंने उसे वापस कर दिया और उसके बाद उन्होंने निर्दलीय चुनाव लड़ने का ऐलान किया और Karakat संसदीय सीट उन्होंने चुनी। जब से उन्होंने Karakat संसदीय सीट चुनी है, नॉमिनेशन किया है, तब से सियासी पारा चढ़ा हुआ है और Karakat की जो सीट है वो हॉट सीट बनी हुई है। और अब Karakat के मैदान में Pawan Singh की पत्नी Jyoti Singh उतर गई हैं। जी हाँ, उपेंद्र कुशवाहा और राजाराम सिंह को हराने अब Pawan Singh की पत्नी ने मोर्चा संभाल लिया है। देख लीजिए तस्वीरों में कैसे Pawan Singh की पत्नी Jyoti Singh इलाके में घूम रही हैं और अपने पति के लिए वोट मांग रही हैं। आपको पता ही है कि Jyoti Singh और Pawan Singh का मामला जो चल रहा था तलाक वाला, कितने दिन चला था, सुर्खियां बनी थी, लेकिन बीजेपी ने उन्हें कहा था कि ये सब झंझट समेट लो तब तुम्हें टिकट दूंगा, और Pawan Singh ने यह सब कुछ किया, दोनों में कॉम्प्रोमाइज हुआ, सुलह हो गई और बीजेपी ने उन्हें टिकट भी दिया, लेकिन हो हंगामा मचने के बाद टिकट Pawan Singh ने वापस दे दिया। अब Pawan Singh Karakat से मैदान में हैं और उनकी पत्नी वोट मांग रही हैं। इससे पहले भी तस्वीरें आई थी जहां पर Pawan Singh नॉमिनेशन करने पहुंचे थे और नॉमिनेशन के बाद एक सभा का आयोजन किया गया था जिसमें Pawan Singh मौजूद थे। Pawan Singh जनसभा को संबोधित कर रहे थे, उनके साथ उनकी मां प्रतिमा देवी और उनकी पत्नी Jyoti Singh भी नजर आई थी। और इस दौरान Pawan Singh की मां ने आंचल फैलाकर लोगों से वोट करने की अपील की थी। और अब Pawan Singh की पत्नी Jyoti Singh मैदान में उतर गई हैं और अपने पति के लिए वोट मांगती हुई नजर आई हैं। चुनाव प्रचार में उतरी हैं Jyoti Singh. Karakat लोकसभा क्षेत्र के करूप, परसियां, सखवा, सोबिया, बेलवाई, चौगरी कला, इटहरिया, बेनसागर, भोपतपुर, गछई, कुल्हरिया एवं नवादा आदि गांवों का सघन दौरा उन्होंने किया है। इस दौरान वोटरों ने Jyoti Singh को हाथों हाथ लिया। ज्योति ने आंचल फैलाकर अपने पति Pawan Singh के लिए वोट मांगा तो वोटरों ने भी उन्हें नाराज नहीं किया, जी भर कर आशीर्वाद दिया। अब देख सकते हैं तस्वीरों में खोइचा भरा, खोइचा में रुपए भी दिए और वोट देने के प्रति आश्वस्त भी किया। इस दौरान ज्योति ने पूछे जाने पर बस इतना ही कहा कि Pawan Singh के लिए जनता का भरपूर प्यार और आशीर्वाद मिल रहा है। यह कहते ही वो वोटर महिलाओं के पैर छूकर आशीर्वाद लेने में लग गई। सुनिए क्या कुछ कहा है Jyoti Singh ने Karakat में।
कैंची छाप जिंदाबाद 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 कैंची छाप जिंदाबाद
तनी सा फोटोआ खोइछवा वाला लेवे दी जा हमनी के।
Pawan Singh जिंदाबाद
एगो पूछ ले ना खाली बस।
Jyoti Singh जिंदाबाद
जिंदाबाद जिंदाबाद
Pawan Singh जिंदाबाद कैंची छाप।
जिंदाबाद जिंदाबाद। हमारी मोहर कहाँ लगेगी? कैंची छाप जहाँ रहेगी। हमारी मोहर कहाँ लगेगी? कैंची छाप जहाँ रहेगी। जिंदाबाद जिंदाबाद पवन भैया जिंदाबाद। अरे हमरा फोटो लो सुन रे। हमारा मोबाइल का काम रवि
चाची तनी खोइछवा एने दिखाई ना।
आई मीडिया मीडिया भैया के खोइछा देखे दी जा। जाई जाई देखी तो खोइछा। बाइट ली बाइट।
ज्योति जी, ज्योति जी, लोगों के बीच जा रही है, बहुत रिस्पांस मिला, क्या कहेंगी?
हेलो
ये बिल्कुल प्यार बरकरार रखेंगे।
भैया, हम लोग के विधानसभा वो नहीं है,
जिंदाबाद जिंदाबाद पवन भैया जिंदाबाद।
विधानसभा के क्षेत्र का नहीं है वो नोखा विधानसभा धनंजय भैया के क्षेत्र।
मेरे मेरे साथ
जी जी जी
देखो भाभी, भाभी इधर देखो, इधर।
चलिए
Karakat के महिलाओं से, खासकर महिलाओं से क्या कहेंगे आप, क्या अपील करेंगे भाभी जी?
एकदम हमनी के तैयार बनी।
भाभी जी,
भाभी, भाभी, भाभी प्लीज देखो इसमें इसमें। हाथ मिला।
तो सुना आपने Jyoti Singh को, भोजपुरी की सुपरस्टार Pawan Singh की पत्नी Jyoti Singh Karakat में हैं और Karakat में गांव-गांव घूम रही हैं Pawan Singh के लिए। Pawan Singh के आने से निश्चित रूप से एनडीए गठबंधन को भारी नुकसान का सामना करना पड़ सकता है। उपेंद्र कुशवाहा की राह मुश्किल हुई है Pawan Singh के उम्मीदवार बनने से। अब ये तो तय है कि Pawan Singh राजपूतों का वोट काटेंगे और अगर राजपूतों का वोट वो ज्यादा संख्या में काट लेते हैं तो फिर नुकसान उपेंद्र कुशवाहा और एनडीए को ही होगा। ऐसे में उपेंद्र कुशवाहा भी प्रचार कर रहे हैं और लोगों से अपील कर रहे हैं, माफी मांग रहे हैं, वोट देने की अपील कर रहे हैं और Pawan Singh भी कोई कसर नहीं छोड़ रहे। Pawan Singh को उम्मीद है कि Karakat की जनता उन्हें जिताएगी, क्योंकि सभा में बहुत भीड़ आती है। Pawan Singh को देखने, सेल्फी लेने के लिए, ऑटोग्राफ लेने के लिए, उनको सुनने के लिए बड़ी संख्या में लोग पहुंचते हैं। इसीलिए Pawan Singh को उम्मीद है कि Karakat में उनकी जीत होगी। और अब Pawan Singh ने दाव खेल दिया है, अपनी पत्नी को मैदान में उतार दिया है और अब उनकी पत्नी Jyoti Singh मैदान में उतरकर वोट मांग रही हैं लोगों से और इस दौरान उन्हें समर्थन भी मिल रहा है। तो अब देखिए क्या होता है। एक जून को मतदान होना है Karakat में, अंतिम चरण सातवें फेज में वहां पर वोटिंग होगी और तीन दिन बाद चार जून को नतीजे भी आ जाएंगे। तो अब देखिए क्या होता है, Karakat का किंग कौन बनता है, Pawan Singh या फिर उपेंद्र कुशवाहा, या फिर इन दोनों की लड़ाई के बीच राजा राम सिंह बाजी मार लेंगे। ये तो चार जून को ही पता चलेगा। फिलहाल के लिए इतना ही, तमाम अपडेट्स देते रहेंगे, बने रहें darsh news के साथ।